हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप और आज हम बात करने वाले हैं Discipline के बारे में। तो लाइफ के अंदर Discipline कितना ज़रूरी है, how much of the importance of the discipline. तो लाइफ के अंदर Discipline उतना ही ज़रूरी है if you want to be a successful person in your life. तो लाइफ के अंदर Discipline उतना ही ज़रूरी है जितना ज़रूरी तुम्हारा खाना खाना है। हाँ जी हाँ, जितना ज़रूरी खाना खाना है, अगर तुम्हें सक्सेसफुल होना है तो Discipline भी उतना ही ज़रूरी है और ये सच्चाई है। बट what we do, हम ब्रेक करते हैं Discipline. हम बोलते हैं कि Discipline ब्रेक करने में अलग ही मज़ा है। कभी ट्रेडिंग में Discipline ब्रेक करोगे तो अपना अकाउंट साफ़ कर लोगे। और इसी तरह अगर आप एक फ़ौजी हो, जो लोग फ़ौजी होते हैं उनको पता होता है कि Discipline की कीमत कितनी होती है। तो discipline is like must be in your life. Discipline होना चाहिए कि आपको फास्ट फूड ज़्यादा नहीं खाना है, कभी कभी खा लो, नो प्रॉब्लम। Discipline होना चाहिए कि आपको सुबह उठना है। Discipline होना चाहिए आपको सुबह उठ के अपनी हेल्थ पे ध्यान देना है। Discipline होना चाहिए कि आपको रनिंग करनी है, एक्सरसाइज करनी है, योगा करना है। Discipline होना चाहिए उसके बाद आपको रीडिंग करनी है। Discipline होना चाहिए आपको अच्छी डाइट लेनी है। Discipline होना चाहिए आपको टाइम से अपने ऑफिस के लिए, अगर ऑफिस ज्वाइन कर रखा है तो ऑफिस के लिए निकलो, अपने काम पे जाना है, जहाँ भी काम करना है, जो भी काम करना है Discipline के साथ करो, ठीक है। Discipline है कि टाइम से घर आओ। जी हाँ, ये सबसे बहुत ज़रूरी Discipline है। If you are working in office, make a habit of coming at home at the time, ठीक है। घर पे टाइम से आने की आदत डाल लो, क्योंकि आपको पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ के बीच में अगर एक डिफरेंस मेंटेन करके रखना है तो वो Discipline होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो discipline is very must. Discipline की टाइम से सोना है, Discipline की रातों को जाग जाग के मूवीज़ नहीं देखनी है, ठीक है। कभी देख लो, बट देखो तो दिन में टाइम निकालो, because night is for only sleeping. सोना है रात को, रात को ज़्यादा मूवीज़ नहीं देखनी है, अदरवाइज़ आपके हेल्थ पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट आने शुरू हो जाएंगे, जो कि शॉर्ट टर्म के अंदर आपको नहीं दिखेंगे, वो दिखेंगे लॉन्ग टर्म के अंदर। तो इसीलिए लाइफ के अंदर Discipline मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। जब मैं एक ट्रेडर की वीडियो को सुन रहा था तो वो बता रहे थे कि कैसे उन्होंने Discipline को ब्रेक किया, वो अपने स्टॉप लॉस पे नहीं निकले। ट्रेडिंग में एक प्रोसेस होती है कि आपको स्टॉप लॉस के अंदर निकलना होता है, वो अपने स्टॉप लॉस पे नहीं निकले और उन्होंने उन्होंने, आप बिलीव नहीं करोगे, एक दिन के अंदर 6 करोड़ का लॉस किया। 6 करोड़ का। हाँ, उनके पास कैपिटल बहुत ज़्यादा थी तो 6 करोड़ का लॉस किया। अगर छोटा एग्जाम्पल भी लेते हैं, उसके अलग मैंने एक एग्जाम्पल सुना था, तो वो बता रहे थे कि उन्होंने 40,000 रुपये डाले विदाउट Discipline, विदाउट नॉलेज, और 40 के 40 एक दिन के अंदर साफ। अब सोचो Discipline कितना ज़रूरी है इन the trading, discipline कितना ज़रूरी है in the life. So be a disciplined person, I request to you. ठीक है, I am also working on the discipline. I am not saying कि मैं बहुत ज़्यादा Discipline में रहता हूँ, बट हाँ, मैं कोशिश करता हूँ अपनी चीज़ों को टाइम से करने की, मैं कोशिश करता हूँ अपनी हेल्थ मेंटेन करने की, मैं कोशिश करता हूँ कि हर जगह पे एक Discipline जो है मेंटेन करके रखूँ, चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे वो आपका स्टार्टअप हो, चाहे वो आपका बिजनेस हो, चाहे वो आपकी जॉब हो, चाहे वो आपका कहीं घूमना वूमना कुछ भी हो, maintain a discipline. I hope आप इस चीज़ पे काम करोगे और आप भी एक सक्सेसफुल पर्सन बनने के लिए जो पहला कदम होता है, सबसे पहला कदम वो लोगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye. My name is Sandeep, all the very best.